हेलो, तो ये वाली जो पोजीशन है ना, यहाँ से मार्केट जब ऊपर की साइड में निकलने लगा तो ऐसी कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल थी कि चाहे वो सीई में जाए या फिर वो पीई में जाए। देखिए अगर सीई में इसे निकलना है एंड पीई में इसे निकलना है तो फिर वो कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल्स होती है वो आपको पता होना चाहिए। अब जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर सीई लेते हैं तो काफ़ी बढ़िया सा अपर साइड में प्रॉफिट होता है, लेकिन मार्केट का जो सेंटिमेंट है वो कैसे हुआ, मार्केट के सेंटिमेंट का लॉजिक क्या से काम किया, चलिए वो अभी हम देख लेते हैं, ठीक है। अब उसके लिए सबसे सिंपल एंड इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या है वो देखो। सबसे पहले तो हमारा ये Free Telegram चैनल है, यहाँ पे अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो इसमें भी ज्वाइन कर सकते हो, ये टोटली फ्री टू ज्वाइन होता है एंड इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो वहाँ से आप इसके अंदर आके आसानी से जुड़ सकते हो। अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि मार्केट्स के अंदर ऐसी कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल्स थी एंड किस तरीके से मार्केट ने आज हमें यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा जो है प्रॉफिट भी दे दिया था। अभी हम अगर यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, तो ये देखिए ये अपना Free Telegram चैनल है, यहाँ पे भी हमने मॉर्निंग में अपडेट कर दिया था। अब हमने अपडेट किया था यहाँ पे कितने बजे अपडेट किया था, लगभग यहाँ पे 480 के आसपास हमने अपडेट कर दिया था, ठीक है। तो 480 पे हमने अपडेट किया इसे 480 पे, ओके। अब 480 के बाद ये निकलता है तो ये सीधा 560 का हाई लगा देता है। कितना, 560, मतलब इतना ज़्यादा ये ऊपर निकलता है एंड काफ़ी बढ़िया सा जो है प्रॉफिट अर्निंग भी इसके अंदर जनरेट हो जाता है, लगभग 80 पॉइंट्स के ज़्यादा का प्रॉफिट, ठीक है। अब देखिए अपना एंट्री कहाँ पे बना, एग्जैक्टली ये वाली जो जगह थी ना, यहाँ पे अपना एंट्री बन जाता है, ओके। अब यहाँ पे एंट्री बनने के बाद मार्केट का मोमेंटम आप देखिए, जितने फास्ट ये मोमेंटम ऊपर गया ना, उसी मोमेंट के अंदर, मतलब एक रनिंग जो होता है ना, रनिंग, तो रनिंग मोमेंट के अंदर हमने एंट्री बनाया यहाँ पे, ठीक है। अब अगर यहाँ पे रनिंग मोमेंट का एंट्री बनता है तो रनिंग मोमेंट का प्रॉफिट जनरेट करना पड़ता है। अब रनिंग मोमेंट का एंट्री एंड रनिंग मोमेंट का जो प्रॉफिट है वो कैसे होता है वो देखिए। अब यहाँ से लेकर के यहाँ तक लगभग 66 पॉइंट्स के आसपास का मूव है, लेकिन ऑप्शंस के अंदर मोमेंटम काफ़ी ज़्यादा फास्ट यहाँ पे इंक्रीज हुआ, ठीक है ना। अब मोमेंटम इंक्रीज होने का लॉजिक क्या था वो देखिए। सबसे पहले तो मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए मार्केट काफ़ी बढ़िया सा अपर साइड का मोमेंटम दे रहा था एंड उसके बाद में सडनली यहाँ पे दो रेड कैंडल बने थे। अब ये जब दो रेड कैंडल बने थे मार्केट्स के अंदर तो इसका मतलब क्या होता है कि मार्केट्स के अंदर जो पुट साइड का एंट्री बनाते हैं वो एक्टिवेट होते हैं, ठीक है। अब जब पुट साइड की एंट्री यहाँ पे एक्टिवेट हो रही है तो इसका मतलब सिंपल है कि सी का कहीं ना कहीं यहाँ पे एंट्री नहीं होने वाला है। एंड अगर यहाँ पे सी का एंट्री नहीं होगा तो इसका मतलब क्या होता है कि सी साइड में क्विक प्रॉफिट हमें देखने मिल सकता है। तो ये क्विक प्रॉफिट जनरेट करने के लिए हम क्या करते हैं, वहाँ पे क्विक एंट्री करते हैं, क्विक एंट्री प्लान करते हैं एंड क्विक एग्जिट प्लान करते हैं। तो क्विक एंट्री के साथ क्विक एग्जिट अगर प्लान करते हो तो आपको काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट जनरेट होता है। अब इसी का लाइव एग्जांपल्स जो मैंने आज यहाँ पे अपडेट भी किया था Free Telegram चैनल में, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो यहाँ पे आकर के भी आप जुड़ सकते हो, ठीक है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर टेलीग्राम पे जा करके भी सर्च करिए bank Nifty option trade and इसके अंदर आप ज्वाइन कर सकते हो। अब हम ये भी देखने वाले कि किस तरीके से एंड कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल्स थी मार्केट्स के लिए जहाँ से मार्केट ने काफ़ी बढ़िया से अपर साइड का मोमेंटम एंड डाउन साइड का मोमेंटम भी हमें देखने मिला था। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो ये मोमेंटम देखिए, ये मोमेंटम काफ़ी बढ़िया है, एंड ये कैंडल्स देखिए, ये कैंडल्स में आपको सीधा सीधा इतना तो पता चल चुका होगा कि ये निगेटिव कैंडल्स है। अब ये निगेटिव कैंडल्स को देख करके बहुत से लोगों ने क्या किया होगा, आपको क्या लगता है? डेफिनेटली यस, यहाँ पे मार्केट के अंदर पुट साइड का एंट्री बना एंड यहाँ पे ये कैंडल्स को अगर आप देखोगे तो ये कैंडल्स पुट साइड की एंट्री को कंफर्मेशन दिलाता है कि हाँ यहाँ पे आप एंट्री कर लीजिए। एंड यहाँ पे कंफर्मेशन के साथ में यहाँ पे भी बहुत से लोगों ने एंट्री प्लान किया, एक रेड कैंडल बना, अगेन एक ग्रीन कैंडल के साथ रेड कैंडल बना, तो इसके अंदर और डबल कंफर्मेशन हो गया था कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगा, लेकिन मार्केट ने सडनली ऊपर गया। अब ऐसा क्यों हुआ? तो इसका सिंपल सा रीजन है कि ये एक ट्रैप था, ठीक है। ये क्या था? ये एक अच्छा खासा ट्रैप था। मतलब यहाँ पे मार्केट ने क्या करवा दिया, मार्केट ने बहुत से लोगों को पुट साइड में एंट्री दिलवा दिया, ठीक है। अभी जब मार्केट के अंदर पुट साइड में एंट्री मिल जाता है तब मार्केट लो जस्ट ट्रैप करवाता है। एंड इसी का सेम एग्जांपल्स यहाँ पे भी हुआ है, मार्केट ने पुट साइड में एंट्री दिलवाया, मार्केट ने ट्रैप करवाया। और यही एग्जाम्पल के साथ अगर आप देखोगे तो मार्केट ने बहुत से बार यही चीज़ें फॉलो किया था। मार्केट पुट में एंट्री दिलवा रहा था लेकिन मार्केट ट्रैप कर रहा है, मार्केट पुट में एंट्री दिलवा रहा है, मार्केट ट्रैप कर रहा है, पुट में एंट्री दिलवा रहा है, ट्रैप कर रहा है। एंड यहाँ पे जब मार्केट असल में पुट में एंट्री दिल, दिलवाने आया तब मार्केट के अंदर जिसने भी यहाँ पे लॉसेस किया था उन्होंने वापस री एंट्री नहीं किया, ठीक है। उनका री एंट्री कब हुआ? जब मार्केट यहाँ से नीचे आया, यहाँ से नीचे आया, उसके बाद ये दो रेड कैंडल बनाए एंड जब मार्केट यहाँ पे नीचे आने लगा तब यहाँ पे कहीं ना कहीं जिन्होंने यहाँ पे एंट्री किया था, जिनका यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हुआ था, वो लोग यहाँ पे एंट्री करते हैं एंड उसके बाद मार्केट ऊपर जाता है। इसका सिंपल सा रीजन ये है कि मार्केट अगर आपको इतने बार यहाँ पे ट्रैप करवा रहा है एंड आपको क्या लगता है, अगर आप भी एक ट्रेडर की तरह सोच के देखिए, अगर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हुआ है, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हुआ है, तो आप कहीं ना कहीं यहाँ पे एंट्री नहीं करोगे, आप थोड़ा बहुत कंफर्मेशन के लिए वेट करोगे एंड कंफर्मेशन आपको यहाँ पे मिलता है, लेकिन इस कंफर्मेशन के साथ भी मार्केट ऊपर निकल जाता है। तो इसका मतलब होता क्या है, मार्केट के अंदर जिस तरीके से अभी फिलहाल तो ट्रैपिंग चल रही है एंड जनवरी मंथ के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रैपिंग का मोमेंटम यहाँ पे शुरू हो चुका है। अगर आप यहाँ पे थे पिछले जनवरी से दिसंबर तक तो काफ़ी बढ़िया सा जो है प्रॉफिट अर्निंग भी जनरेट हुआ था, लॉसेस काफ़ी ज़्यादा कम थे, प्रॉफिट ज़्यादा था। लेकिन जैसे ही ये न्यू ईयर शुरू हुआ है, न्यू ईयर के साथ में जो वोलेटिलिटी है, ठीक है, जो वोलेटिलिटी है मार्केट्स की वो ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। हुई है या नहीं हुई है आप खुद सोच करके देखिए। अगर आप एंट्री करते हो तो मार्केट तुरंत ऊपर जा रहा है, अगर आप एंट्री कर रहे हो तो मार्केट तुरंत नीचे जा रहा है। अब इसे जो कहते हैं ना, इसे कहते हैं हाई वोलेटिलिटी। अब मार्केट के अंदर अगर हाई वोलेटिलिटी आ रही है, इसका सीधा सीधा मीनिंग ये हो जाता है कि आपको मार्केट से थोड़ा बच के रहना पड़ेगा। अब अगर आप मार्केट से बच के नहीं रहोगे तो फिर मार्केट के अंदर स्टॉप लॉसेस आपके हिट होंगे। अब इसका सिंपल सा जवाब है, इसका सिंपल सा एग्जांपल्स भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि मार्केट स्टॉप लॉसेस किस तरीके से हिट करवाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो है हम इस स्माइली को यहाँ पे ऐड करके रखते हैं इन जगहों पे, ताकि वो देखने में बाद में आसान हो जाए, ठीक है। ये वाली देखिएगा आप, एंड यहाँ पे मैं आपको दो एग्जांपल्स दिलाने वाला दिखाने वाला हूँ जो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम थोड़ा सा इसे जूम आउट करते हैं, हमें उस जगह पे जाते हैं। यहाँ पे देखिएगा आप, ये जो मार्केट का मोमेंटम है ये आपको दिखने में शायद से भले ही थोड़ा छोटा लगे, लेकिन यहाँ पे आप सोच करके देखिए, अगर किसी ने यहाँ पे एंट्री प्लान किया होगा विथ अ कंफर्मेशन कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, सीई साइड में निकलेगा, उन सभी लोगों को मार्केट ने तुरंत स्टॉप लॉस खत्म कर दिया। एंड उसके बाद यहाँ से रुका नहीं वो, यहाँ पे यहाँ से और भी कंटिन्यूसली नीचे आया, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक। अब आप खुद सोच करके देखिए कितना ज़्यादा बड़ा लॉसेस किसी का हुआ होगा। तो यहाँ से लेकर के हम अगर यहाँ तक देखेंगे तो 114 पॉइंट का लॉस है ये, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा सा लॉस हमें यहाँ पे जो है नज़र आता है, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, एक और बार सेम सिचुएशन हमें लगभग यहाँ पे देखने मिली थी, कहाँ गई वो, शायद से पीछे की साइड में होगी। हाँ ये देखिए आप, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ध्यान से मार्केट्स को तो ये देखिए जो सिचुएशन है ना मार्केट की, वो फिलहाल बहुत ज़्यादा ट्रैपिंग में है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ से लेकर के मार्केट कहाँ पे आ रहा है, 86 पॉइंट का ड्रॉप डाउन है मार्केट में, कितना 86 पॉइंट का ड्रॉप डाउन है यहाँ से लेकर के यहाँ तक। अब जब ये मार्केट ऊपर जा रहा है तो ये कौन सी कैंडल से आपको लाइव मार्केट में ये दिखेगी ग्रीन वाली कैंडल, ठीक है। अब अगर आपको लाइव मार्केट में ये ग्रीन वाली कैंडल दिखेगी तो सिंपल सा मीनिंग है कि आप इसे एग्जिट तो नहीं करोगे, आप इसके अंदर एंट्री बनाओगे एंड जैसे आप इसके अंदर एंट्री बनाओगे मार्केट आपके स्टॉप लॉसेस खत्म कर देगा एंड मार्केट आपके स्टॉप लॉसेस को ले लेगा। अब यही वो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जहाँ से आपको अलर्ट रह करके काम करना पड़ता है। अगर आप अलर्ट रहते हो तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप अलर्ट नहीं रह पा रहे यहाँ पे तो कहीं ना कहीं आपके स्टॉप लॉसेस हिट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस यहाँ पे निकल के आते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको ये सब बातों को ध्यान रखना पड़ता है। अब मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि ये आगे वाला जो मोमेंटम है वो किस तरीके से मिल सकता है, उसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है। उसके साथ में ये जो हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है, अगर आपने इसके अंदर अभी तक ज्वाइनिंग नहीं किया है तो जल्दी जल्दी आकर के आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। ये टोटली फ्री टू ज्वाइन होता है एंड इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ में हम यहाँ पे ये भी देखते हैं कि हमारे आने वाले टाइम में अभी फिलहाल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन से निकल के यहाँ पे आने वाली है। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो जो इंपॉर्टेंट लेवल्स अभी यहाँ पे निकल के आने वाली है वो मेरे हिसाब से रहेगी 48,130 का। अगर इसके ऊपर मार्केट जाने में कामयाब हो जाता है तो मेरे हिसाब से जो मार्केट्स का अपर साइड का लेवल रहेगा लगभग 48,210 का रहेगा। एक बड़ा टारगेट के लिए हम यहाँ पे जा सकते हैं, लगभग 80 पॉइंट्स के आसपास का टारगेट ये हो सकता है। उसके बाद में अगर इस टारगेट को ये ब्रेक कर देता है तो हमारा अगला टारगेट निकल के आएगा 48,273 का, ठीक है। तो ये ऊपर के साइड के टारगेट्स के लेवल की बात हो गई। अब यहाँ पे डाउनफॉल का जो अगर टारगेट आपको लेना है तो डाउनफॉल के टारगेट्स के लिए आपको इन लेवल्स का वेट करना पड़ेगा प्रॉपरली। ये लेवल पे एक क्विक एंट्री बनाया जा सकता है एंड थोड़ा सेफ एंट्री हम 48,025 के नीचे बना सकते हैं। क्विक एंट्री के लिए हमारे पास जो लेवल निकल के आ रही है वो कौन सी है वो भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। लगभग 48,066 का लेवल रहेगा, 48,066 का वो लेवल रहने वाला है। तो यहाँ पे भी आपको अलर्ट रह करके काम करना पड़ेगा कि ये किस तरीके से लेवल से यहाँ पे काम करने वाली है 48,066 वाला, एंड यहाँ पे ऊपर की साइड में किस तरीके से टारगेट्स मिलने वाला है। अगर हम यहाँ पे टारगेट की बात करें डाउन साइड में तो लगभग 47,950 के टारगेट का हम एक्सपेक्टेशन वहाँ पे डेफिनेटली कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब मैं यहाँ पे आपको बैंक निफ्टी, निफ्टी के बारे में, दोनों के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
आपके लिए समझना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन से लेवल्स पे क्या हो सकता है, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। हर एक चीज़ का लाइव मार्केट का अपडेट भी आपको हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल में मिलता रहता है, तो उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो उसके साथ में यहाँ पे देखिएगा हमने अभी कौन सा चैनल यहाँ पे लगा के रखा हुआ है, तो ये है निफ्टी का चैनल, ठीक है। तो निफ्टी में क्या हो रहा है, तो निफ्टी में जो काफ़ी बढ़िया सा डाउनफॉल हुआ है उसके बाद में एक सडनली अपर साइड का स्पाइक हमें देखने मिला है। लेकिन जो अपर साइड का स्पाइक है, क्या ये सच में सस्टेन करने वाला है या फिर ये ट्रैप करने वाला है? लगभग ये ट्रैप लेवल्स के आसपास आ चुका है। मैंने आपको बताया था अगर मार्केट इस लेवल्स के आसपास से जा रहा है तो ये डेफिनेटली एक ट्रैप जोन बनाएगा एंड उसने यही किया, एक ट्रैप जोन बना लिया है। यहाँ पे बहुत से लोगों को सी में ट्रैप किया, बहुत से लोगों को पी में ट्रैप किया। अब जब लोग सीई में भी ट्रैप हो रहे हैं, जब लोग पी में भी ट्रैप हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये हो जाता है कि कहीं ना कहीं अभी नए लोगों का यहाँ पे एंट्री लेने का प्लान नहीं है। उसके साथ में मैंने आपको दो चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट बता के रखी थी, वो थी रेजिस्टेंस की, कि रेजिस्टेंस लेवल्स कैसा रहेगा। मैंने आपको एक चीज़ इंपॉर्टेंट वहाँ पे बता के रखी थी कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दो ट्रेंड लाइन आ रहे हैं, ऊपर से रेजिस्टेंस मिलेगा, नीचे से रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो मार्केट इस लेवल्स के पास आएगा जिस यहाँ पे मार्केट आ गया। उसके बाद मैंने एक और चीज़ आपको बताई थी, अगर ये ट्रेंड लाइन आगे जाती है तो यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस मिलेगा एंड यहाँ पे तो नीचे के साइड में सपोर्ट था ही, तो मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करते हुए धीरे धीरे करते हुए ऊपर निकलता है, ठीक है। अब मार्केट ऊपर जा करके अपना जो है प्रॉपरली एक रेजिस्टेंस के आसपास आता है, रेजिस्टेंस को फेस करता है मार्केट्स एंड वहां से कंटिन्यूसली डाउनफॉल का मोमेंटम करता है। अब यहाँ पे आने के बाद मार्केट के अंदर है कंफ्यूजन। अब इस कंफ्यूजन में क्या मार्केट्स ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, इसका सिंपल सा जवाब है जैसे मैंने आपको बता के रखा हुआ है, एनालिसिस हमने किया है, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट है, उस अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे प्लान आउट कर सकते हो, ठीक है। और रहेगा अगर लाइव मार्केट में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें तो वो फ्री टेलीग्राम चैनल में आपको अपडेट कर दिया जाएगा।